हेलो एवरीवन, देखिए नेक्स्ट टॉपिक करते हैं relation of potential energy with work done. ठीक है, देखो आपको पता है Work Energy थ्योरम से हमारे पास क्या रिलेशन था, according to work energy theorem क्या था जल्दी से बताओ। Theorem change in kinetic energy क्या होता था हमारे पास, इक्वल टू क्या होता था, work done होता था। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ? या work done is equal to में चेंज इन काइनेटिक एनर्जी, ये चीज़ आई थी। काइनेटिक एनर्जी चेंज मतलब क्या, फाइनल काइनेटिक एनर्जी माइनस में इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, ये सब था। ठीक है, क्लियर है इतनी बात। लेकिन बट हमारे पास जब Potential Energy की बात करते हैं वर्क से रिलेटेड, तो चेंज इन Potential Energy आता है हमारे पास माइनस ऑफ work done. क्या इतनी बात क्लियर है? नई चीज़ ये है, जो रिलेशन है हमारा Potential Energy का वर्क के साथ, वो क्या है, चेंज इन Potential Energy क्या होती है, नेगेटिव ऑफ work done होती है। ठीक है, प्रूफ देखो इसका बिल्कुल सिंपल है। प्रूफ को देखो जरा कि कैसे आया होगा ये। देखो सबसे पहले आपको इसमें ये चीज़ पता होनी चाहिए कि जो टोटल एनर्जी होती है, टोटल एनर्जी कौन सी होती है जल्दी से बताओ। टोटल एनर्जी जो होती है वो कांस्टेंट होती है। टोटल एनर्जी में हमारे पास kinetic energy plus potential energy, जैसे कि मैंने आपको बताया था कोई ऑब्जेक्ट है, जैसे मान लो या रोलर कोस्टर वाली कहानी जब मैंने आपको बताई थी कि ये इस तरीके से है, ठीक है, तो मैंने आपको बताया था यहाँ से ये चला, ठीक है, इस पोजीशन पे क्या होता है, मान लीजिए Potential Energy क्या है इस टाइम मैक्सिमम है, Potential Energy क्या है यहाँ मैक्सिमम है, और काइनेटिक एनर्जी क्या है ज़ीरो है। ठीक है, अब जब ये यहाँ पर इस तरीके से ये नीचे आ रहा है रोलर कोस्टर पे, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, काइनेटिक एनर्जी अब क्या हो रही है, जस्ट रीचिंग द ग्राउंड, मतलब बिल्कुल ही फ्लैट सरफेस पे यहाँ ये मैक्सिमम होगी और Potential Energy क्या हो जाएगी, ज़ीरो हो जाएगी। मतलब क्या है कहने का कि चेंज क्या हो रहा है, Potential Energy ही चेंज हो रही है काइनेटिक एनर्जी में, और जो टोटल एनर्जी है वो क्या है, कांस्टेंट है, because ना ही वो क्रिएट हो सकती है ना ही डिस्ट्रॉय हो सकती है। तो टोटल एनर्जी तो कांस्टेंट है। जैसे Potential Energy ही किस में चेंज हो रही है, यहाँ काइनेटिक एनर्जी में चेंज हो रही है। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, समझ रहे हो? जैसे मान लीजिए इस पोजीशन पे हमारी Potential Energy है कुछ और कुछ काइनेटिक एनर्जी भी है, तो यहाँ पर जो भी टोटल एनर्जी होगी वो क्या होगी, मान लीजिए यहाँ पर टोटल एनर्जी है तीन जूल की, ठीक है, तो ये इन दोनों का मिक्स हो, मतलब प्लस हो के तीन जूल आएगा। और यहाँ जब आया ये तो यानी कि यहाँ Potential Energy थ्री जूल की रहेगी और ये काइनेटिक एनर्जी जीरो, तभी थ्री रहेगी टोटल। तो यानी कि जो टोटल एनर्जी है वो कांस्टेंट रहेगी। टोटल एनर्जी अगर कांस्टेंट है तो यानी कि चेंज इन टोटल एनर्जी वो क्या रहता है, जीरो रहता है। ये कैसे है, ये बड़ा important है। देखो जब हम बोल रहे हैं टोटल एनर्जी कांस्टेंट है, यानी कि टोटल एनर्जी मान लो इस तरीके से समझो, टोटल एनर्जी यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है, यहाँ भी सेम है, समझ रहे हो? तो टोटल एनर्जी में तो कुछ चेंज हो ही नहीं रहा, तो यानी कि चेंज क्या है टोटल एनर्जी में, जीरो है, क्योंकि वो तो हर जगह सेम है। यहाँ भी टू जूल है, यहाँ भी टू जूल, यहाँ भी टू जूल, यहाँ भी टू जूल, तो मतलब क्या है, अगर यहाँ हर जगह ये टू जाउल की है तो यानी कि चेंज तो कुछ हो ही नहीं रहा, तो चेंज कितना हो रहा है, जीरो हो रहा है। अगर मैं टू में से इधर मान लो इस पोजीशन से इस पोजीशन का देना है टू माइनस टू जीरो, तो चेंज इन टोटल एनर्जी क्या है, जीरो है। अगर कोई भी चीज़ कॉन्स्टेंट है तो यानी कि उसका चेंज जीरो है, ये आपको समझना पड़ेगा। अब जो टोटल एनर्जी की कहानी है ये भी हम पढ़ेंगे आगे, ठीक है, ये पूरा का पूरा मैं आपको समझाऊंगा कि कैसे क्या होता है, ठीक है।
तो हमें पता है टोटल एनर्जी में हमारे पास क्या आती है, हमारे पास हमारी काइनेटिक एनर्जी प्लस में हमारी Potential Energy आती है, ठीक है। तो ये ज़ीरो हो गया। अब अगर हम यहाँ से देखें इसको, ये डेल्टा के और प्लस में ये डेल्टा यू हो जाएगा is equal to zero, clear. अब यहाँ से देखो आप एक चीज़, ये डेल्टा यू जो है यहीं रहने दो और ये डेल्टा के इधर लेके जाओ, माइनस का डेल्टा के। तो अब Work Energy थ्योरम से हमारे पास डेल्टा के क्या है, डब्ल्यू है, उसे यहाँ पुट कर दो। तो delta U is equal to में माइनस और डेल्टा के की वैल्यू क्या है, डब्ल्यू है, यहाँ पर लिख भी दो ये कि डेल्टा के हमारे पास क्या था, डब्ल्यू था, ठीक है। तो ये आ गया। तो यानी कि देख लो चेंज इन Potential Energy क्या आ रहा है, माइनस ऑफ work done आ रहा है। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं है बताओ, समझ में आया कैसे किया ये? तो ये रिलेशन आपको याद रहना चाहिए। चेंज इन काइनेटिक एनर्जी तो सिंपल वर्क के इक्वल है, लेकिन चेंज इन Potential Energy किसके इक्वल होती है, नेगेटिव ऑफ वर्क के इक्वल होती है, ठीक है। अब यहाँ से फोर्स का भी कुछ रिलेशन हम बना सकते हैं। देखो यहाँ पर अगर हमने ये देखा है चेंज इन Potential Energy, यहाँ पर लिखते हैं रिलेशन विद फोर्स, ठीक है। तो ये हमारे पास देखो चेंज इन Potential Energy है और ये वर्क का फॉर्मूला जल्दी से बताओ क्या होता है हमारे पास, फोर्स इनटू में डिस्प्लेसमेंट। और डिस्प्लेसमेंट जो है हमारे पास, अगर यहाँ हमने ये डेल्टा में लिखा है चेंज, तो यहाँ डिस्प्लेसमेंट का भी चेंज हम किस में लिखेंगे, डेल्टा में लिखेंगे, ठीक है। तो ये हमारा क्या होता है, इस एक तरह से डेल्टा हम बिग चेंज के लिए लेते हैं, और जहाँ हम डी लिखते हैं ना, डी यू डी एक्स, ये सब किसके लिए होता है, स्मॉल चेंज के लिए होता है, ठीक है। तो अगर हम यहाँ स्मॉल चेंज की बात करें तो ये डी यू हो जाएगा और ये माइनस एफ और ये कितना हो जाएगा, डी एक्स हो जाएगा। क्या इतनी बात क्लियर है? तो यहाँ से देखो ज़रा, अगर आप देखेंगे ये माइनस एफ यहाँ रहने दो और ये डी यू के नीचे क्या चला गया, ये डी एक्स चला गया, ठीक है। यानी कि एफ जो है हमारा वो क्या होता है, माइनस का D U by D X होता है, अगर ये हमारे पास क्या है, एक्स के रिस्पेक्ट में है, ठीक है, एक्स की डायरेक्शन में। इसी तरीके से अगर हमारे पास यहाँ पर एफ डी वाई हो जाए तो यहाँ पर ये क्या आ जाएगा, माइनस का D U by D Y आ जाएगा और ये वाई के रिस्पेक्ट में आ गया, ठीक है, वाई की डायरेक्शन में है फोर्स, क्लियर है। ऐसे ही जेड के लिए भी आ सकता है, तो F Z is equal to D U by D Z हो जाएगा। क्या इतनी बात क्लियर है या नहीं बताओ, समझ में आया? बिल्कुल सिंपल सी कहानी थी, ठीक है। अब ये तो चीज़ क्लियर है, ठीक है। मैं अभी पिछले वीडियो में आपको एक चीज़ बताना भूल गया था। जैसे मैंने आपको बताया था डायमेंशंस के बारे में, ठीक है ना। तो आपने देखा था जब काइनेटिक एनर्जी थी उसका हाफ एम वी स्क्वायर था, इसके भी जो हमने डायमेंशंस बनाए थे वो क्या बनाए थे जल्दी से बताओ। एम का एम आ गया और वी स्क्वायर का मतलब क्या, एल टी माइनस वन का स्क्वायर, तो ये आ गया था M L two T minus two. और यही हमारे पास वर्क के थे, वर्क वाले ही सेम कहे थे हमने ये टी माइनस टू, कैसे, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, फोर्स के M L T minus two और डिस्प्लेसमेंट का एक एल आ जाता था तो एल टू हो जाता था। ये सब मैंने आपको बताया हुआ है, ठीक है। मेन कहानी जो मुझे आपको यहाँ बतानी थी कि हमने कहा था कि वर्क के जो डायमेंशन होते हैं वही एनर्जी के होते हैं, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी के तो हमने कर लिए थे, ठीक है। इसी तरीके से अगर हम कहें Potential Energy के, तो Potential Energy अगर हम देखें, ग्रेविटेशनल Potential Energy अगर हम देखें उसमें एम जी एच फार्मूला होता है। तो यहाँ से भी देखो एम और जी मतलब एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, यानी कि एल टी माइनस टू होता है ये, और एच का एल हो जाता है, तो M L two T minus two, देख लो सेम आ रहे हैं जो वर्क के हैं, ठीक है। इसी तरीके से हम इलास्टिक Potential Energy की अगर हम बात करें तो जैसे Potential Energy ऑफ स्प्रिंग की बात की थी हमने, तो वहाँ पर भी क्या था हमारे पास formula, half के एक्स स्क्वायर ये था, ठीक है। और के की वैल्यू क्या थी वहाँ पर, वन बाई टू, और के की वैल्यू क्या थी जल्दी से बताओ, एफ बाई एक्स थी, और ये एक्स स्क्वायर, तो ये इससे कट गया, क्या आ रहा है ये एफ एक्स, तो यानी कि एफ एक्स क्या है एक तरह से फोर्स और डिस्प्लेसमेंट, और सेम बनेंगे फोर्स के क्या होते हैं M L T minus two, ठीक है, और एक्स के एल हो गए, तो यही बन गए M L two T minus two. क्या इतनी बात समझ में आई है? तो सेम है एनर्जी के डायमेंशंस, चाहे Potential Energy वो इलास्टिक वाली हो, Gravitation Potential Energy या फिर काइनेटिक एनर्जी, सेम होते हैं डायमेंशन जो वर्क के होते हैं, और इनका जो unit होता है वो भी जाउल ही होता है, ठीक है, जो वर्क है वो इनका है, ठीक है। ये सब आपको समझ में आई हुई है बातें, क्लियर है इतनी बात बताओ, कोई दिक्कत इसमें तो कर लोगे इसको, ठीक है। चलो नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट टॉपिक करते हैं, क्लियर, ओके, थैंक यू।